Good morning students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में कुषाणकालीन सिक्कों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, ये वीडियो देखने से पहले मैं आपको एक बार फिर से बता देना चाहती हूँ कि कुषाणों के बारे में हमने जैसे उनकी, उनके जानकारी के स्रोत हैं या फिर कुषाणकालीन जो संस्कृति समाज है, इन सब के बारे में हमने काफ़ी कुछ पढ़ा है। तो आप प्लेलिस्ट में जाके और ये सब देख सकते हैं, ठीक है। अब देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि आपके जो फ्रेंड्स हैं उनको भी इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। और हमारे वीडियो में जो भी डिटेल आपको मिलेगी वो सारी की सारी परीक्षा से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण डिटेल है, ठीक है। तो देखिएगा, पढ़ते हैं कुषाणकालीन सिक्कों का इतिहास। उत्तर पश्चिम भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन यवन राजाओं ने करवाया, तथापि इन्हें नियमित तथा पूर्ण रूपेण प्रचलित करने का श्रेय कुषाण राजाओं को दिया जा सकता है। कुषाण-सत्ता में रोम तथा अन्य पाश्चात्य देशों के साथ भारत के व्यापारिक संपर्क बढ़ जाने से निश्चित माप के सिक्कों की आवश्यकता प्रतीत हुई। अतः कुषाण राजाओं ने विभिन्न आकार प्रकार के स्वर्ण, ताम्र एवं रजत सिक्कों का प्रचलन करवाया। कुषाणकालीन राजाओं के समय में सिक्कों का इतिहास क्या था, देखिएगा। कुजुल कडफिसेस के सिक्के। कुषाण वंश के संस्थापक सम्राट कुजुल कडफिसेस के केवल तांबे के सिक्के ही मिलते हैं। मार्शल को तक्षशिला की खुदाई से उसके बहुसंख्यक सिक्के मिलते हैं और ये सिक्के दो प्रकार के हैं। कौन कौन से? काबुल के यवन नरेश हर्मियस तथा कुजुल दोनों का उल्लेख मिलता है। इसका विवरण इस प्रकार है। मुख भाग और पृष्ठ भाग, दो प्रकार के कौन से सिक्के हैं? एक तो मुख भाग का सिक्का और एक पृष्ठ भाग पे क्या लिखा हुआ है देखिएगा। मुख भाग पे लिखा हुआ है बेसिलियस बेसिलिन हर्मेआई, ठीक है। और पृष्ठ भाग पे लिखा हुआ है खरोष्टी में कुजुल कसस कुषाण युगस, ठीक है। कुजुल तथा हर्मियस के साथ साथ उल्लेख से ऐसा निष्कर्ष निकाला गया है कि कुजुल पहले हर्मियस की अधीनता स्वीकार करता था, बाद में उसने अपनी स्वाधीनता घोषित कर दी। कुजुल ने स्वतंत्र शासक बनने के बाद जो सिक्के प्रचलित करवाए उनका विवरण इस प्रकार से है। मुख भाग और पृष्ठ भाग देखिएगा, मुख भाग पे क्या लिखा हुआ है? यूनानी भाषा में उपाधि सहित नाम कोसानो कोजोलो कडफियास कडफिजाई उत्कीर्ण है। पृष्ठ भाग पे खरोष्ठी लिपि में कुजुल कसस कुषण यवुगस ध्रमित ई दस अंकित मिलता है। धर्म दस अर्थात धर्म में स्थित से ऐसा निष्कर्ष निकाला जाता है, ठीक है, कि कुजुल कडफिसेस ने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। ओके, कुजुल कडफिसेस के सिक्कों का वजन 30 ग्रेन के लगभग था। विम कडफिसेस के सिक्के सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन इसी शासन ने करवाया था। तो सबसे पहले सोने के सिक्कों का प्रचलन किस शासक ने करवाया था? विम कडफिसेस ने। यद्यपि उसके ताम्र तथा रजत सिक्के भी मिले हैं, तथापि स्वर्ण सिक्कों की संख्या अधिक है। स्वर्ण सिक्कों का विवरण इस प्रकार है। मुख भाग, तो मुख भाग पे टोप धारण किए हुए राजा की आकृति है। वह अपने दाएं हाथ में वज्र ग्रहण किए हुए है तथा उसके कंधे से अग्नि की लपटें निकल रही हैं। यूनानी भाषा में मुद्रालेख सीलियस बेसिलियन ओमो कडफिसेस उत्कीर्ण है। और पृष्ठ भाग पे त्रिशूलधारी शिव की आकृति है जो नंदी के सामने है। साथ में खरोष्टी मुद्रालेख महाराजस और रजदिरजस सर्वलोक ईश्वरस महेश्वरस विम कडफिसस त्रितरस महाराजा महाराज राजाधिराज सर्वलोकेश्वर विम कडफिसेस उत्कीर्ण है। ठीक है, इन स्वर्ण सिक्कों का वजन 124 ग्रेन है। विम कडफिसेस का 20 ग्रेन वजन का एक स्वर्ण सिक्का मिला है। इसके मुख भाग पर चौखट में राजा का सिर है तथा यूनानी लेख उत्कीर्ण है। पृष्ठ भाग पर महाराजा महाराज राजाधिराज विम कडफिसेस मुद्रालेख अंकित है। त्रिशूल की आकृति भी बनी हुई है। ताम्र सिक्के, तो विम कडफिसेस के जो ताम्र सिक्के मिलते हैं उनका वजन दो सौ सत्तर पैंसठ ग्रेन है। इनका विवरण इस प्रकार है। मुख भाग पे क्या लिखा हुआ है? राजा की खड़ी मूर्ति बनी है, वह वेदी पर आहुति दे रहा है। उसका बाईं ओर त्रिशूल की आकृति तथा मुद्रालेख बेसिलियस बेसिलियन सोटर मेगास वोमो कडफिसेस अंकित है। पृष्ठ भाग पे शिव की आकृति है, वह दाएं हाथ में त्रिशूल धारण किए हुए है तथा बायां हाथ नंदी के ऊपर टिका हुआ है। खरोष्टी में मुद्रालेख जैसा ही है। विम कडफिसेस का अब तक केवल एक रजत का सिक्का प्राप्त हुआ है और यह संप्रति ब्रिटिश संग्रहालय में सुरक्षित है। इस पर राजा की खड़ी मूर्ति है। इसका विवरण विल्सन ने दिया है। वह पट्टी युक्त टोप, कुर्ता, कोट, पायजामा धारण किए हुए है। सामने वेदी तथा त्रिशूल है। उसके दाएं हाथ के पीठे गद्दा है तथा बाएं हाथ में कोई बर्तन लिए हुए है। मार्शल को कुछ ऐसे रजत सिक्के मिले हैं जिनसे प्रचलन का श्रेय विम को ही दिया जाता है। ठीक है, विम के सिक्कों पर उत्कीर्ण चिन्ह पूर्णतया भारतीय हैं। शिव, नंदी, त्रिशूल की आकृतियाँ तथा महेश्वर की उपाधि से उसका नैस्टिव नैस्टिक शैव होना सूचित होता है। ठीक है, ये थे विम कैडफिसियस के सिक्के। अब अपन देखते हैं कनिष्क के सिक्के। कनिष्क के बहुसंख्यक स्वर्ण एवं ताम्र सिक्के पश्चिमोत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल तथा उड़ीसा के विभिन्न स्थानों से प्राप्त किए गए हैं। स्वर्ण सिक्के तोल में रोमन सिक्कों, जिनका तोल है 124 ग्रेन के बराबर है। स्वर्ण सिक्कों का विवरण इस प्रकार है। तो कनिष्क के सिक्के उसके मुख भाग पे क्या बना हुआ देखिएगा। खड़ी मुद्रा में राजा की आकृति है, लंबी कोट, पायजामा, नुकीली टोपी पहने हुए हैं। उसके बाएँ हाथ में माला है तथा दाएँ हाथ से हवन कुंड में आहुति दे रहा है। ईरानी उपाधि के साथ यूनानी लिपि में साओ नाओ साओ कनिष्की कोसानो मुद्रालेख अंकित है। साओ नाओ साओ से तात्पर्य साहन साह से है। समुद्रगुप्त के प्रयाग स्तंभ लेख से पता चलता है कि कुषाण शासक देवपुत्र शाही शाहानु शाही की उपाधि ग्रहण करते थे। ठीक है, पृष्ठ भाग पे क्या लिखा हुआ है? विभिन्न देवी देवताओं की आकृतियाँ उत्कीर्ण हैं। ये यूनानी, भारतीय तथा ईरानी देव समूह से लिए गए हैं। प्रत्येक सिक्के पर एक ही देवता तथा नीचे उसका नाम उत्कीर्ण है। नाम यूनानी भाषा में है, जैसे मीरो अर्थात सूर्य, मेयो अर्थात चंद्र, आलेग्नो, नाना आर्दोक्सो देवी आदि। कुछ सिक्कों के पृष्ठ भाग पर चतुर्भुजी शिव की आकृति तथा यूनानी भाषा में आइसो जो शिव नाम से है अंकित है। हाथ में त्रिशूल, बकरा, डमरू तथा अंकुश हैं। किसी किसी सिक्के पर प्रभा मंडल युक्त खड़ी मुद्रा में बुद्ध प्रतिमा तथा उसके नीचे यूनानी लिपि में वोडो अर्थात बुद्ध खुदा हुआ है। ताम्र सिक्के ये गोलाकार के हैं। इनका विवरण इस प्रकार से है। मुख भाग पे कनिष्क की आकृति तथा मुद्रालेख बेसिलियस बेसिलियन उत्कीर्ण है। यह यूनानी उपाधि है, इससे तात्पर्य राजाओं का राजा से है। पृष्ठ भाग पे यूनानी, ईरानी अथवा भारतीय देवी देवता की आकृति तथा यूनानी भाषा में उसका नाम उत्कीर्ण है। कुछ ऐसे ताम्र मिल ताम्र सिक्के मिले हैं जिनके ऊपर बैठी हुई मुद्रा में राजा की आकृति बनी हुई है। इन पर राजा का नाम नष्ट हो गया है। इनमें से चार का वजन अड़सठ ग्रेन है। अब देखिएगा हुविष्क के सिक्के। हुविष्क ने भी बहुत से स्वर्ण एवं ताम्र सिक्कों का प्रचलन करवाया था। स्वर्ण सिक्कों की विशेषता इस प्रकार से मुख भाग पे राजा के आधे शरीर की आकृति बनी हुई है। वह गोलाकार टोप अलंकृत कोट पहने हुए हैं। उसके दाएँ हाथ में दंड तथा बाएँ हाथ में अंकुश है। मुद्रा लेख में साओ नाओ साओ ओइस की कोसानो उत्कीर्ण है। पृष्ठ भाग पे विभिन्न देवी देवताओं की आकृतियों तथा यूनानी लिपि में उनके नाम मिलते हैं। और ताम्र सिक्के ये गोल आकार के हैं, इनका विवरण इस प्रकार से है। मुख भाग पे प्रभामंडल से युक्त राजा अंकुश भाला के साथ हाथी पर सवार है। कुछ सिक्कों पर पलंग पर झुके हुए अथवा गद्दे पर वज्रासन में बैठे हुए राजा की आकृति है। उसके बाएँ हाथ में दंड है और वह अपने दोनों हाथों को ऊपर उठाए हुए हैं। पृष्ठ भाग विभिन्न देवी देवताओं की आकृतियाँ तथा यूनानी भाषा में उनके नाम खुदे हुए हैं। वासुदेव के सिक्के। वासुदेव के स्वर्ण तथा ताम्र सिक्के प्राप्त हुए हैं। सभी गोलाकार हैं तथा तोल में रोमन सिक्के के बराबर के हैं। सिक्कों पर शिव तथा उनके प्रतीक का अंकन प्रमुखता से किया गया है। इनका विवरण देखिएगा। मुख भाग पे प्रभा मंडल युक्त राजा की खड़ी आकृति है। वह लंबी टोप तथा पायजामा पहने हुए है। उसके बाएँ हाथ में त्रिशूल है तथा दाएँ हाथ से अग्निकुंड में आहुति दे रहा है। मुद्रा लेख साओ नौ साओ बोजेडो वासुदेव कोसानो उत्कीर्ण है। पृष्ठभाग पे त्रिशूल तथा पास लिए हुए दो भुजी शिव की आकृति है। शिव के पीछे नंदी तथा यूनानी भाषा ओएसो में शिव उत्कीर्ण है। कुछ ताम्र सिक्कों के पृष्ठ भाग पर सामने की ओर देवी अर्थात उमा सिंहासन पर बैठी हुई है। उसके दाएँ हाथ में फीता तथा बाएँ हाथ में समृद्धि श्रृंग है। कुछ ताम्र सिक्कों के मुख भाग पर ब्राह्मी लिपि में वासु उत्कीर्ण है तथा पृष्ठ भाग पर वासुदेव का मोनोग्राम मिलता है। अल्तेकर ने वासुदेव के एक नए प्रकार के सिक्के का उल्लेख किया है, जिसके पृष्ठ भाग पर शिव का हाथी के साथ चित्रण किया गया है। यह गजासुर का वध करते हुए शिव का चित्रण प्रतीत होता है। इस प्रकार सभी कुषाण राजाओं के सिक्कों के अग्रभाग पर ईरानी वेशभूषा में शासन, शासक की आकृति तथा उपाधि के साथ उसका नाम मिलता है। मुद्रालेख सदा यूनानी भाषा में है। परवर्ती कुषाण राजाओं के सिक्के देखिएगा। परवर्ती कुषाण राजाओं के सिक्के दो प्रकार के हैं, शिव तथा नंदी प्रकार के, सिंहासनासीन देवी प्रकार के सिक्के। सिक्कों के मुख भाग पर कवच एवं ऊँची टोपी धारण किए हुए राजा की आकृति है। वह दाएँ हाथ से आहुति दे रहा है तथा उसके बाएँ हाथ में लंबा त्रिशूल है। मुद्रा लेख यूनानी तथा ब्राह्मी दोनों में है। पृष्ठ भाग पर शिव, नंदी तथा देवी की आकृतियाँ मिलती हैं। कुछ सिक्के, कुछ सिक्कों के पृष्ठ भाग पर सिंह वाहिनी देवी का चित्रण है। वह पाँच दंड धारण किए हुए है। कुषाण सिक्कों की देवी को गुप्तकाल में लक्ष्मी के रूप में ग्रहण कर लिया गया है।
अब देखिएगा, इस वीडियो में हमने कुषाण राजाओं के जो विभिन्न प्रकार के सिक्के हैं उनके बारे में अध्ययन किया और मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही और भी हम आपको वीडियो दिखाएंगे जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।